एलेक्षन में हमिस साधी अगर 15 दिन 20 दिन पहले किसी भी प्रांत में चले जाएं और वहाँ एलेक्षन करवा दिए जो रिजल्ट आता है आप सभी लोगों को मालूम है आप समझ गया हो तो इस बार पहले बजाएए उस मुक्तक से पहले और अभी कश्मीर समस्या मैं हल करने जा रहा हूँ कि हुकूमत मश्वरे पर गर मेरे तयार हो जाए तो ये मुम्किन नहीं कश्मीर में फिर रार हो जाए चले जाएं अमिस्सा पाक में कुछ रच की खातिर यकिन पाक में भी भाजबाक जया है पाक सरकार हो जाए कश्मीर की बात उठी गई है और में हाजर करना चाहता हूँ दो तीन नुक्तक कि जब भी शेरे वतन निकलते हैं भारत है भाई साब जब भी सेरे वतन निकलते हैं बन के शोला फ्रिगन निकलते हैं ताली उस पार तक जानी चाहिए भाई साथ के जब भी सेरे वतन निकलते हैं बन के शोला फ्रिगन निकलते हैं इनको मरने का गम नहीं होता सर पे बाधे कफन निकलते हैं काश्मेर की बात काश्मिरी लेने का जो फाग देखते हो मिया भान की देश्बती देखा था. आघ के सामने इक बंदा खड़ा उसकी देश्बती देखे। काशिमीरी लेने का जो भाब देखते हो मिया बहुत बहुत शुक्रिया भाई साफ इसी की कमी हो रही है काशिमीरी लेने का जो भाब देखते हो मिया जिन्दगी में खाब नहीं पूरा कर पाओगे कश्मीरी लेना तो क्या छूबी नहीं पाओगे कश्मीरी घाटी सुनो खिंद का है सरताज इसे गर छेड़ोगे जहां से मिठ जाओगे अरे राम का है देश यहां हनुमान रहते हैं रावरो की लंका भापी फूंप दिये जाए वाँ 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 एक मुक्तक और जब बात उठी गई है हाजिर कर राओं फिर कि नफरतो की तोई डालो अब यहाँ जंगीर को अपने हाथों मत बिगालो देश की तश्मीर को वाँ अपने हाथों मत बिगाड़ो देश की तश्मीर को और जब वतन का बच्चा बच्चा जानी सारे हिंद है तो पात में हिम्मत कहां जो छेन लेकर थे पात में हिम्मत कहां और एक मुक्तक और हाजिर करना दो मुक्तक पढ़के बिजा लेना थे था हूं मुखबत हो देखे हास की बात कर रहे हैं देखे इसमें ओज भी है और हास भी है एक मुक्तक में दो रंग हाजिर कर रहा हूं पाकिस्तानियों सुनो मुखबत हो तो हम लेकर गले का हार बैठे हैं मुखबत हो तो हम लेकर गले का हार बैठे हैं नहो उल्फत फिर जूता लिए तैयार मुखबत हो तो हम लेकर गले का हार बैठे हैं नहो उल्फत फिर जूता लिए तैयार बैठे हैं तबाही या शुकूँ तबाही या शुकूँ जो चाहते हो मुंतखब कर लो सभी से हमनी पटने का लिए हत्यार बैठे हैं क्योंकि ये भारत हैं यहां हर कौम के जीदार रहते हैं यह भारत हैं यहां हर कौम के जीदार रहते हैं यह गफलत में नहीं हर दम सुनो बेदार रहते हैं अरत तुम अपने भेडियों को पाक में ही बांद कर रखो हमारी सरहदों के जीरिनर पूकार रहते हैं और आखिर मुक्त पढ़के आप से बिदा लेना चाहता हूं कि ठीक है आप सनातन में हैं आप रहें हम इसलाम में हैं वो सिख है वो इसाई है वो जैन है जो जहां है रहें दिमाद हो कहीं पर दिल वतन के साथ रहे मजबूत बात हो तो साथे दीजेगा कि दिमाद हो कहीं पर दिल वतन के साथ रहे हरे एक सास इसी अंजुमन के साथ रहे मेरे लिए यही जन्नत से कम नहीं होगा मरू मैं जब भी तिरंगा कफन के साथ रहा